दोस्तों, जब भी हम Tata Power के अंदर एक नए बिल कनेक्शन का आवेदन करते हैं तो वो किसी ना किसी रीजन की वजह से रिजेक्ट कर दिया जाता है। गलती होती है फॉर्म को सही से ना फिल करने की। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट Process बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने Tata Power के अंदर एक नए कनेक्शन का आवेदन कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Tata Power का new connection apply करने के लिए आपको यहाँ पर टाइप करना है Tata Power. जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने Tata Power की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको welcome to Tata Power DDL पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों, इस पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं Tata Power की आपको यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट दिखाई दे जाएगी, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके राइट साइड कॉर्नर में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा अप्लाई फॉर न्यू का, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर चार पांच ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको डोमेस्टिक का दिखाई दे रहा है। अगर आप घरेलू इस्तेमाल के लिए यहाँ पर आप कनेक्शन अप्लाई कर रहे हैं तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पर Non Domestic यानी कमर्शियल पर्पस के लिए इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं इंडस्ट्रियल के लिए, एग्रीकल्चर के लिए और ई व्हीकल्स के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो दोस्तों, हम जो यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं वो यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं कमर्शियल पर्पस के लिए। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑप्शन पर टिक कर देना है apply connection for one kilowatt to hundred kilowatt. अगर आप इससे ऊपर जाना चाहते हैं तो आपको इस वाले ऑप्शन पर टिक करना होगा। फिलहाल हम एक किलोवाट से हंड्रेड किलोवाट वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि इसके बीच का ही हमें यहाँ पर किलोवाट का कनेक्शन अप्लाई करना है। तो इसको सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं Non Domestic हमें दिखाई दे रहा है। क्लिक here option पे हमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक here option पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिल जाता है अप्लाई new connection का, जिसमें आपको दो ऑप्शन दिखाई देते हैं, पेंडिंग एप्लीकेशन का और दूसरा आपको दिखाई देता है न्यू एप्लीकेशन का। पेंडिंग एप्लीकेशन का ऑप्शन तब इस्तेमाल किया जाएगा जब आपने पहले से ही एप्लीकेशन अप्लाई कर रखा है और कुछ यहाँ पर छूट गया है जिसको आप यहाँ पर कंप्लीट करना चाहते हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पर फ्रेश एप्लीकेशन आप यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल कर देना है। तो दोस्तों, यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर टिक कर देना है। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक मैसेज आपको मिल जाएगा ओटीपी सक्सेसफुली सेंड का, और 15 मिनट्स के लिए वैलिड होता है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा गया है, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद गो वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं ओटीपी फिल करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म यहाँ पर ओपन हो जाता है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पर मिल जाता है। दोस्तों, इस एप्लीकेशन आईडी का इस्तेमाल आप तब कर सकते हैं जैसे मान लीजिए आप फॉर्म फिल करते हुए अगर पीसी बंद हो जाता है या किसी तरीके की कोई दिक्कत आ जाती है तो इसी एप्लीकेशन आईडी को डाल करके आप आगे से कंटिन्यू कर सकते हैं। जितना फॉर्म आपने फिल किया होगा उतना फॉर्म आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो दोस्तों, हम फटाफट इस फॉर्म को फिल कर लेते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं नेम ऑफ एप्लीकेंट आपसे मांगा जा रहा है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि भाई आप कौन है, कोई एप्लीकेंट है, ऑर्गेनाइजेशन है या को एप्लीकेंट है। तो यहाँ पर हम एप्लीकेंट को सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ने वाले हैं।
जेंडर में हम यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेते हैं। टाइटल के अंदर आप यहाँ पर मिस्टर या मिसेज जो भी आप यहाँ पर डालना चाहें वो यहाँ पर प्रॉपर्टी पेपर के हिसाब से आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। मोबाइल नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं पहले से फिल है। यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम टाइप कर देना है जिसके नाम से यहाँ पर मीटर अप्लाई किया जा रहा है। तो दोस्तों ऑक्यूपेशन के अंदर हम यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड ले रहे हैं। इसके अलावा आप अपने हिसाब से जो भी आपका कार्य है उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। तो सेल्फ एम्प्लॉय लेते हुए हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मिडल नेम हमारे केस में नहीं है तो हम लास्ट नेम यहाँ पर फिल कर देते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रीवियस ऑनर्स नेम के अंदर हमने यहाँ पर प्रीवियस ऑनर नेम टाइप कर दिया है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं रिलेशनशिप टाइप में हमने यहाँ पर सन ऑफ ले लिया है और यहाँ पर भी हमने ऑनर्स रिलेशनशिप में भी हमने सन ऑफ ले लिया है क्योंकि जो प्रॉपर्टी है वो बेसिकली इनकी मदर ने इनके नाम किया हुआ है। इसी तरीके से यहाँ पर आपको प्रीवियस ऑनर्स रिलेशनशिप डालना होगा तो हमने यहाँ पर मदर्स फिल कर लिया है। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं रिलेशनशिप टाइप में हमने यहाँ पर सन ऑफ ले लिया है और यहाँ पर उनके फादर का नाम टाइप कर दिया है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑथराइज सिग्नेटरी है, हम इसको यहाँ पर फिलहाल ब्लैंक छोड़ रहे हैं। जहां जहां पर आपको स्टार यहाँ पर दिखाई दे रहा है केवल उन्हीं डिटेल्स को आपको फिल करना मैंडेटरी है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ईमेल आईडी हमने डालकर यहाँ पर इसे वेरीफाई कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी गया है जिसको हम यहाँ पर वैलिडेट ओटीपी पर यहाँ पर क्लिक करेंगे, जिसके थ्रू हमारा जो ओटीपी होगा वो यहाँ से वेरीफाई हो जाएगा। तो दोस्तों इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सेव पर्सनल डिटेल्स का आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है जिस पर आपको टिक करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ जाना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी वो जो डिटेल्स थी यहाँ पर पर्सनल डिटेल वो यहाँ पर सेव हो चुकी है। इसके बाद हमें यहाँ पर कनेक्शन डिटेल्स को फिल करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कैटेगरी अप्लाइड में आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉन डोमेस्टिक और कमर्शियल आपको यहाँ पर दिखाई देता है। इस वाले ऑप्शन को हमें यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि हम यहाँ पर कमर्शियल मीटर को अप्लाई करने वाले हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें एक मैसेज भी आ गया कि हमारी जो पर्सनल डिटेल है वो यहाँ पर ड्राफ्ट में सेव हो चुकी है। अगर गलती से हमारी एप्लीकेशन कट जाती है तो हम यहाँ से डायरेक्टली उसको रिडायरेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मीटर प्रोवाइड में आपको tata power यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। सिलेक्शन किलोवाट के अंदर आपको यहाँ पर अभी कुछ फिल नहीं करना। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको किलोवाट का ऑप्शन दिखाई देता है। तो हम यहाँ पर एक किलोवाट का यहाँ पर मीटर अप्लाई कर रहे हैं तो इसलिए हम यहाँ पर एक डालते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं PAN card detail, GST detail अगर आपके पास है तो आप फिल कर सकते हैं, वरना ये मैंडेटरी नहीं है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे जिसमें ELCB, अर्थिंग और इंटरनल वायरिंग इंस्टॉल का आपको ऑप्शन दिखाई देगा। इन तीनों ही ऑप्शन पर आपको यहाँ पर टिक कर देना है। दोस्तों याद रहे इन तीनों ऑप्शन पर आपका टिक मार्क होना चाहिए। अगर किसी भी एक ऑप्शन पर आपने यहाँ पर टिक नहीं किया हुआ है तो आपका यहाँ पर मीटर कनेक्शन अप्लाई तो आप कर देंगे, मगर मीटर वाले जब आपके पास वेरिफिकेशन के लिए आएंगे तो उसे यहाँ पर ये रिजेक्ट कर जाएंगे। इसलिए आपको इन तीनों ऑप्शन पर यहाँ पर टिक करते हुए आगे बढ़ना है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सिंगल फेज का आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है, तो हम यहाँ पर सिंगल फेज को ही यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं। न्यू कनेक्शन टाइप में हम यहाँ पर परमानेंट को सेलेक्ट करने वाले हैं क्योंकि हम यहाँ पर इसे परमानेंटली इस्तेमाल करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर क्लासिफिकेशन के अंदर आपको यहाँ पर प्राइवेट को सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि हमारी ये जो प्रॉपर्टी है वो प्राइवेट प्रॉपर्टी है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मीटर कनेक्शन टाइप पर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर ले लेना है पोस्ट पेड। पोस्ट पेड मतलब बिल वाला कनेक्शन, आपके हर महीने बिल आएगा जिसका आपको यहाँ पर मंथली पेमेंट करना होगा।
प्रीपेड अभी यहाँ पर अप्लाई नहीं हो रहा है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑनर सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप यहाँ पर इसके मालिक हैं तो आपको यहाँ पर ऑनर सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ जाना है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं meter provide by Tata Power Delhi distribute limited applicant आपको यहाँ पर मिलेगा और उसके बाद इस वाले ऑप्शन को भी यहाँ पर सेव कनेक्शन डिटेल को टाइप करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना पिन कोड डालना है, लोकेलिटी सेलेक्ट करनी है, अपनी सोसाइटी सेलेक्ट करनी है, एरिया सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर अपना पूरा एड्रेस फिल कर देना है। नीचे की तरफ आप यहाँ पर अपना लैंडमार्क डाल दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एक एडिशनल एड्रेस फिल कर देना है। यहाँ पर आप अपने मीटर को कौन से फ्लोर के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस फ्लोर को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो हमने यहाँ पे ग्राउंड को सिलेक्ट कर लिया है। परमिट पोर्टेशन के अंदर आपको अपना मीटर किस जगह पे लगवाना है वो एरिया आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने प्रॉपर्टी पेपर के अंदर देख लेना है आपका जो टोटल एरिया है वो कितने एरिया के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया है स्क्वायर यार्ड और यहाँ पर हम 200 स्क्वायर यार्ड डालते हुए यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमसे कम्युनिकेशन एड्रेस भी मांग रहा है, तो इस पर क्लिक करते हुए हम सेम एज अप्लाई एड्रेस को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर हम इसे आगे बढ़ जाएंगे। दोस्तों इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ये पूरी डिटेल्स यहाँ पर फिल हो चुकी है। इसके बाद हमें यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट्स को फटाफट अपलोड कर लेना है और यहाँ पर आपको अपना नियर बाय पोल नंबर और या फिर नियर बाय सीए नंबर यहाँ पर टाइप कर देना है। तो हमारा यहाँ पर पहले से ही एक मीटर लगा हुआ है जिसका हम सीए नंबर यहाँ पर टाइप कर देते हैं। दोस्तों सीए नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपसे टेम्परेरी कनेक्शन एग्जिट साइट का भी एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है जो हमें यहाँ पर नो कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आईडी प्रूफ सेलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पर आईडी प्रूफ में अपना आधार कार्ड सेलेक्ट कर रहे हैं। ऑनरशिप प्रूफ के अंदर हम यहाँ पर जीपीए को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर फिल कर देना है। और यहाँ पर आपकी जीपीए के अंदर जितनी भी नंबर ऑफ कॉपीज आप यहाँ पर लगा रहे हैं उतने नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर दे रहे हैं। तो हम यहाँ पर तेरह पेजेस की जीपीए यहाँ पर लगा रहे हैं, तो हमने यहाँ पर थर्टीन टाइप कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो आईडी प्रूफ होना चाहिए वो पीडीएफ के अंदर होना चाहिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो जीपीए है वो भी यहाँ पर पीडीएफ के अंदर होनी चाहिए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जीपीए को अपलोड करते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर जीपीए अपलोड कर दिया है और उसके बाद यहाँ पर हमें अपने आधार कार्ड को अपलोड करना है जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में यहाँ पर होना चाहिए। तो हमारे पास जो आधार कार्ड है वो पीडीएफ में नहीं है, वो जेपीजी फॉर्मेट में है। तो सबसे पहले हम अपने जेपीजी फॉर्मेट को पीडीएफ में कन्वर्ट करेंगे। कैसे करते हैं वो आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको न्यू टैब ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको टाइप कर देना है गूगल और यहाँ पर आपको टाइप करना है आई लव पीडीएफ। इस वाली वेबसाइट में आपको यहाँ पर दिखाई देगा जेपीजी टू पीडीएफ का एक ऑप्शन। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, सिलेक्ट जेपीजी को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आप अपनी जेपीजी फाइल को सिलेक्ट करते हुए कन्वर्ट टू पीडीएफ पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपकी फाइल यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है पीडीएफ में कन्वर्ट होकर के। तो दोस्तों इसके बाद हम फटाफट यहाँ पर अपनी उस फाइल को अपलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने अपना आधार कार्ड और यहाँ पर हमने अपनी प्रॉपर्टी के पेपर अपलोड कर लिए हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमसे यहाँ पर फोटोग्राफ और सिग्नेचर भी मांग रहा है, तो हम फटाफट अपने फोटोग्राफ और सिग्नेचर को भी यहाँ पर फटाफट अपलोड कर लेते हैं।
अपलोड वाले ऑप्शन पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सेलेक्ट फोटो का आपको ऑप्शन दिखाई देगा। आपको यहाँ पर सेलेक्ट फोटो पर क्लिक करना है, अपनी फोटो को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर ओपन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप का आपको एक ऑप्शन दिखाई दे जाता है, जिसकी मदद से आप अपने इमेज को आसानी से ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ से आप इसे अपलोड पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपकी फोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। इसी तरीके से आपको यहाँ पर सिग्नेचर को अपलोड करना है तो अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपको सेलेक्ट सिग्नेचर पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपने जो भी सिग्नेचर यहाँ पर फाइल रखी है उस फाइल को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सिग्नेचर, फोटो और सभी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड हो चुके हैं। दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है your ownership status for apply address, तो यहाँ पर आपको ऑनर को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप प्रॉपर्टी के ऑनर हैं तो यहाँ पर ऑनर को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सेव डॉक्यूमेंट का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टर्म्स एंड कंडीशन का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना और यहाँ से आपको सभी टर्म्स एंड कंडीशन को रीड कर लेना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर इस वाले बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर रिव्यू एंड सबमिट का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो भी डिटेल्स यहाँ पर फिल की थी वो सभी डिटेल्स हमें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। हमें यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर सिंपली क्लिक कर देना है। दोस्तों सबमिट वाले बटन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारा फॉर्म कंप्लीटली यहाँ पर सबमिट कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा रेफरेंस नंबर जनरेट हो चुका है, यानी हमारा जो फॉर्म था वो यहाँ से हमने सक्सेसफुली सबमिट कर दिया है। इसके बाद आप चाहें तो इस रेफरेंस नंबर को कॉपी करके रख सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसका प्रिंट आउट भी निकाल के रख सकते हैं। तो हम इसका प्रिंट आउट यहाँ पर पीडीएफ में सेव कर ले रहे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप Tata Power का new connection apply कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।